Welcome back to bodybuilding TV guys, एक बार फिर से आपका स्वागत है BODYBUILDING TV पे। और आज हम लेके आए हैं CHICAGO PRO के प्री जजिंग रिजल्ट। दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त कंपटीशन चल रहा है, काफ़ी ज़बरदस्त एथलीट है दोस्तों इस कंपटीशन में। फ़िलहाल टॉप सिक्स में से आउट हो चुके हैं मोहम्मद शबान और हसन मुस्तफ़ा। मुझे लगा नहीं था कि इन दोनों को टॉप फोर में जगह नहीं मिलेगी, बट अभी फाइनल रिजल्ट आना बाकी दोस्तों। शायद ये दोनों आ सके टॉप फोर में, इनमें से कोई एक एथलीट शायद मोहम्मद शबान या फिर हसन मुस्तफ़ा, दोनों में से कोई टॉप फोर में शायद आ सके, कह नहीं सकते दोस्तों। फाइनल रिजल्ट आना अभी बाकी है, बट फिलहाल के लिए जो टॉप फोर एथलीट आ चुके हैं इस लाइनअप में, उनमें से फर्स्ट जो एथलीट है उनका नाम है मैक्स चार्ल्स। जहाँ तक बात है दोस्तों इनकी फिजिक की, इतनी ज़्यादा डोमिनेटिंग फिजिक मुझे नहीं लगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, इनको टॉप फोर में आना चाहिए था या नहीं, या फाइनल रिजल्ट में कुछ चेंज हो सकता है? मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। नेक्स्ट जो बॉडी बिल्डर है हंटर लेब्राडा, ये तो टॉप फोर में आने ही थे मुझे लग रहा था, और काफ़ी ज़्यादा अच्छी टक्कर भी दे रहे हैं। इनके बाद थर्ड जो एथलीट है उनका नाम है ब्रेट विल्किन, ऐसे इनका नाम है दोस्तों। और इनके बाद जो हमारे best and best body builder है वो है रॉली विंकलर, और मेरे हिसाब से तो ये जीतने चाहिए इस कंपटीशन में। जहाँ तक बात है कंपटीशन की, कंपटीशन में हंटर लेब्राडा और इनके बीच में कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा टफ दिखाई दे रहा था, और शायद हंटर लेब्राडा सेकंड आ जाए या फिर रॉली सेकंड। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या रॉली जीतेंगे या फिर हंटर जीतेंगे? कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। जहाँ तक बात है फिजिक की, हंटर लेब्राडा की, वो उतने ज़्यादा बिग मसल मास के साथ नहीं आए दोस्तों, उतने ज़्यादा राउंडेड उनके शोल्डर्स नहीं है, उतने ज़्यादा राउंडेड उनके आर्म्स नहीं है दोस्तों। और जहाँ तक बात है रॉली विंकलर की, तो भाई साहब हर एक बॉडी पार्ट उनका राउंडेड है, काफ़ी बड़ा है, काफ़ी अच्छा है। मैक्स चार्ल्स की बात कर लेते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी उनकी भी फिजिक दिख रही है, काफ़ी अच्छे मेच्योर उनकी बॉडी है। जहाँ तक बात है ब्रेट विल्किन की, तो इनकी भी बॉडी काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी राउंडेड शोल्डर दिख रहे हैं। ये तीनों में हंटर लिब्राडा ही ऐसे एथलीट है जिनके शोल्डर्स इतने ज़्यादा राउंडेड नहीं है, इतना ज़्यादा मसल मास उनके अपर बॉडी में नहीं है, और लेग्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, काफ़ी अच्छे डोमिनेटिंग लग रहे हैं उनके लेग्स, हैमस्ट्रिंग काफ़ी ज़्यादा लटक रही है, काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहे हैं। और जहाँ तक बात है रॉली विंकलर की, तो भाई साहब साइड चेस्ट पोज उनका काफ़ी ज़बरदस्त तगड़ा पहले से ही है। और जहाँ तक बात करते हैं बैक की, तो बैक में हंटर भी थोड़े कमज़ोर है और रॉली भी थोड़े कमज़ोर है। इस लाइनअप में ज़्यादा डोमिनेटिंग बैक मुझे नहीं लगी दोस्तों। अगर आपको लग रहा होगा मैं ज़्यादा ही जज कर रहा हूँ, एक नए भाई साहब का वीडियो देखा होगा आपने और उसमें उन्होंने कहा कि ये न्यूज़ चैनल वाले, जो फिटनेस न्यूज़ चैनल वाले काफ़ी ज़्यादा जज करते हैं किसी भी एथलीट को, तो सॉरी, हम आ, करते हैं ट्राई, लोगों को बताने की कोशिश करते हैं, अपडेट देने की कोशिश करते हैं। अगर हम आपको हमारे अपडेट पसंद आते हैं दोस्तों तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। हाँ, तो जहाँ तक बात है फिजिक की, तो बैक डिपार्टमेंट मेरे हिसाब से रॉली विंकलर ही जीतेंगे। हंटर लेब्राडा की बैक थोड़ी सॉफ्ट लग रही है, उतनी ज़्यादा वाइड नहीं, उतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, बट सेपरेशंस की बात अगर करें दोस्तों तो मैक्स चार्ल्स की बैक्स भी काफ़ी अच्छी लग रही है और उनके ग्लूट्स और हैमस्ट्रिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त लग रहे हैं। और जहाँ तक बात है ये नए बॉडी बिल्डर, इनका नाम ब्रेट विंकलिन, तो इनकी फिजिक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लगी मुझे। और टॉप फोर में जब प्री जजिंग फाइनल शुरू था तो उसमें इन दोनों को बीच में रखा जजेस ने हर एक पोस्ट के टाइम, हंटर लेब्राडा और ब्रेट विंकलिन को। तो मुझे लग रहा है कि इन दोनों को काफ़ी ज़्यादा प्रायोरिटी दी जजेस ने, बट जैसे ही कंपटीशन आगे बढ़ता गया उस हिसाब से रॉली विंकलर को अपनी पोजीशन चेंज करके सेंटर में ला लिया जजेस ने, और इन दोनों के बीच में जो कंपटीशन था वो दिखाया। और जहाँ तक बात है इन दोनों की, मुझे लगता है कि इन दोनों में से ही कोई विनर होगा, या तो हंटर लेब्राडा या फिर रॉली विंकलर। और मेरा तो पक्का मानना यही है कि रॉली विंकलर इस कंपटीशन को ज़रूर जीतेंगे। आपको क्या लगता है दोस्तों कि कौन होगा इस कंपटीशन का विनर, शिकागो प्रो का विनर? मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए दोस्तों आपके थॉट। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों, जो लाल बटन है सब्सक्राइब वाला उसको ज़रूर दबा दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और हमारे इस चैनल के अपडेट्स अगर आपको पसंद आते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। Thank you for watching.